नमस्ते भाई लोग, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Realme c35 के tips and tricks और इसके features के बारे में बातें। Realme c35 में आप लोगों को एंड्रॉयड 11 देखने को मिलता है और उसके ऊपर में आप लोगों को Realme का custom UI realme UI R edition देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप लोगों को realme ui से थोड़ा कुछ डिफरेंसेस देखने को मिल सकता है। तो क्या कुछ डिफरेंसेस है जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए ज़्यादा देर ना करके वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मेनू स्टाइल देखेंगे तो मेनू स्टाइल कुछ इस तरह से है। आपको नॉर्मल realme ui जैसा ही मेनू दिखेगा। होम स्क्रीन में अगर आप स्वाइप करते हैं तो यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन ड्रॉअर ऊपर से नीचे आ जाता है और नोटिफिकेशन ड्रॉअर कुछ इस तरह से दिखता है। होम स्क्रीन के अंदर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे होम स्क्रीन सेटिंग्स आप लोगों को मिलता है। होम स्क्रीन सेटिंग के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे पुल डाउन एक्शन का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप ऐसे नोटिफिकेशन ड्रॉअर को नहीं लेना चाहते तो आप लोग यहाँ पे do nothing कर सकते हैं या फिर ओपन सर्च कर सकते हैं। तो फर्स्ट इंस्टेंस में ही आप लोग देख सकते हैं कुछ कुछ ऑप्शंस डिफरेंट है और यहाँ पर रिसेंट मेनू में जाएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को एक अच्छा फीचर मिलता है जो कि है स्क्रीनशॉट का। देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट का ऑप्शन दिया गया है, आप यही से स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। आपको अगर किसी भी विंडो का स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ऐसे स्क्रीनशॉट करेंगे तो पर्टिकुलर उसी विंडो का स्क्रीनशॉट यहाँ पे बन के आ जाएगा। रिसेंट मेन्यू से ही आप लोग स्क्रीनशॉट वगैरह लगा सकते हैं। नोटिफिकेशन ड्रॉअर को देखेंगे तो नोटिफिकेशन ड्रॉअर कुछ इस तरह से दिखता है और यहाँ पे कुछ टॉगल्स आप लोगों को दिए गए हैं और टॉगल्स में से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कुछ कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं और यहाँ पे और भी बहुत सारे नोटिफिकेशन टॉगल्स मिलेंगे, उनके लिए आपको यहाँ पे एडिट बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे नीचे और भी बहुत सारे एडिट ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड का ऑप्शन है, स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है, डार्क थीम का ऑप्शन है, अल्ट्रा सेविंग मोड का ऑप्शन है, फोकस मोड है, बेड टाइम मोड है। ये सब बहुत सारे ऑप्शंस आप लोग यहाँ पे मिल जाएंगे। अब चलिए सेटिंग्स के कुछ features जान लेते हैं। सेटिंग्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे features हैं, एक एक करके देखेंगे। उससे पहले हम लोग डायलर को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे डायलर देखेंगे तो यहाँ पे भी आप लोग गूगल डायलर मिलता है। सेटिंग्स के अंदर आपको ज़्यादा कुछ features देखने को नहीं मिलता है और कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर भी यहाँ पे नहीं शो हो रहा है। सेटिंग्स के अंदर डिस्प्ले का ऑप्शन है। डिस्प्ले के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ब्राइटनेस लेवल्स आप लोग कंट्रोल कर सकते हैं, हालांकि ऑटो ब्राइटनेस है। और डार्क थीम को आप लोग यहाँ पे ऑन या ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे डार्क थीम का सपोर्ट भी आप लोगों को यहाँ पे मिलता है। डार्क थीम को आप लोग यहाँ पे शेड्यूल भी कर सकते हैं, शेड्यूल करके भी आप लोग डार्क थीम यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हैं। ऑटो रेजोल्यूशन का ऑप्शन दिया गया है, lower the screen resolution in games to conserve battery. Gaming करते टाइम अगर आप लोग इसको ऑन कर देंगे तो बैटरी अगर कम रहता है तो गेम्स का रेजोल्यूशन कम हो जाएगा और उससे आपके फ़ोन का बैटरी थोड़ा बच जाएगा। आई कॉम्फोर्ट का ऑप्शन है, आप लोग इसको चाहे तो ऑन कर सकते हैं, यानी कि ब्लू टोन यहाँ पे ऑफ हो जाएगा, थोड़ा कम हो जाएगा, उससे आपके आंखों को कॉम्फोर्ट पहुंचेगा। कलर्स कॉन्ट्रास्ट भी आप लोग चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कलर्स विविड पे है, विविड पे आप लोग यहाँ पे वार्म और कूल टोन अपने हिसाब से दे सकते हैं इसको। वीडियो डिस्प्ले एनहांसमेंट का ऑप्शन है, इसको अगर आप लोग ऑन करते हैं तो यूट्यूब, डुओ, फाइल्स और फोटोज़ इसके अंदर में आपका वीडियो व्यूइंग जो एक्सपीरियंस है और ज़्यादा एनहांस हो जाएगा। वीडियो का डिस्प्ले क्वालिटी और ज़्यादा ब्राइट और कलरफुल बन जाएगा। स्मार्ट कंट्रोल्स का फीचर है यहाँ पे। स्मार्ट वेक का फीचर यहाँ पे दिया गया है, यानी कि डबल टैप से आप लोग स्क्रीन को वेक कर सकते हैं। ऐसे डबल टैप करेंगे तो आपका स्क्रीन वेक हो जाएगा। लिफ्ट टू चेक फ़ोन का ऑप्शन भी दिया गया है, यानी कि फ़ोन को टेबल से उठाएंगे तो आपका फ़ोन यहाँ पे ऐसे वेक हो जाएगा। स्मार्ट मोशन के features भी है, इनको ऑन करेंगे तो देख सकते हैं इजी आंसर का ऑप्शन है, यानी कि फ़ोन को कान की तरफ लेके जाएंगे तो ऑटोमेटिक आपका कॉल रिसीव हो जाएगा। इजी बेल का ऑप्शन है, यानी कि फ़ोन अगर रिंग हो रहा है और अगर आप फ़ोन को हाथ में उठा लेंगे तो ऑटोमेटिक फ़ोन रिंग होते होते वाइब्रेट मोड में चला जाएगा। म्यूट इनकमिंग कॉल्स का ऑप्शन है, फ़ोन को ऐसे फ्लिप कर देंगे तो फ़ोन म्यूट हो जाएगा। पॉकेट मोड का ऑप्शन दिया गया है, पॉकेट मोड को ऑन करेंगे तो यहाँ पे टच डिसेबल कर सकते हैं पॉकेट मोड के अंदर। स्मार्ट बेल के अंदर आप लोग ऑन कर सकते हैं। रिंगटोन मैक्सिमम वॉल्यूम पे बजेगा और वाइब्रेट मोड ऑन हो जाएगा। पावर सेविंग मोड चालू हो जाएगा, यानी कि वाईफाई ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ हो जाएगा, जिससे बैटरी थोड़ा और सेव हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे तो आप लोग यहाँ पे सिस्टम का ऑप्शन मिलता है। सिस्टम के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को नेविगेशन बार देखने को मिलता है। नेविगेशन बार में आप लोगों को बहुत सारे कस्टमाइजेशन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, आप इनको चाहे तो ऐसे ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपको फुल स्क्रीन जेस्चर यूज़ करना है तो आप लोग यहाँ पे जेस्चर का ऑप्शन भी दिया गया है। थ्री बटन नेविगेशन से आप लोग यहाँ पे जेस्चर नेविगेशन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे जेस्चर नेविगेशन भी आ गया है। तो इस तरह से अगर आपको नेविगेशन करना है तो उसका भी इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं। डिजिटल वेलबींग features यहाँ पे दिए गए हैं, इनमें से आप लोग चेकआउट कर सकते हैं किस ऐप को आपने कितनी देर तक यूज़ किया है, और चाहे तो आप लोग कुछ कुछ ऐप को यहाँ पे टाइमर सेटअप कर सकते हैं। देख सकते हैं ऐप के बाजू में यहाँ पे सैंड क्लॉक का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे जाके आप लोग टाइमर लगा सकते हैं, पर्टिकुलर एक दिन में आप कितने टाइम के लिए उस ऐप को यूज़ करना चाहते हैं। उसके साथ में focus mode, bed time mode, ये सब features भी आप लोग यहाँ पे देखने को मिलते हैं। पेरेंटल कंट्रोल्स भी है, अगर आप किसी चाइल्ड का फ़ोन कंट्रोल करना चाहते हैं तो पेरेंटल कंट्रोल के अंदर आके आप लोग वहाँ पे कस्टमाइज़ वगैरह कर सकते हैं।
एक चीज़ मैं बताना यहाँ पे भूल गया था, बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन भी आप लोगों को यहाँ मिल जाता है। बाय डिफ़ॉल्ट देखेंगे तो बैटरी परसेंटेज यहाँ पे नहीं रहता है, लेकिन अगर आप चाहे तो बैटरी परसेंटेज को ऑन भी कर सकते हैं। बैटरी परसेंटेज को ऑन करने के लिए आपको सेटिंग्स के अंदर बैटरी के सिलेक्ट करना है। बैटरी को सिलेक्ट करके आप लोग बैटरी परसेंटेज को यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। बैटरी परसेंटेज ऑन कर देंगे तो आपका बैटरी परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे बैटरी परसेंटेज भी आ गया है। तो इस तरह से आप लोग बैटरी परसेंटेज भी यहाँ पे ला सकते हैं। और बैटरी के अंदर यहाँ पे अल्ट्रा पावर सेविंग मोड का ऑप्शन भी आप लोगों को मिल जाता है। साथ ही में बैटरी मैनेजर भी आप लोगों को यहाँ पे मिलता है।
और दोस्तों इसी के साथ ख़त्म हो जाता है हमारा Realme C35 के tips and tricks और इसके features. और यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें मुझे नोटिस हुई है, कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे मिसिंग है, जैसे ऐप हाइड या फिर ऐप लॉक या फिर प्राइवेट फोल्डर, ये सब features यहाँ पे नहीं है जो सारे features यहाँ पे होने चाहिए थे। और साथ ही में यहाँ पे कस्टमाइज्ड यूआई है रियलमी का, उस वजह से हो सकता है कि यहाँ पे ये सब features मिसिंग है। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूले। अगर आप लोगों को और भी ऐसे वीडियोस देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसे और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।